नमस्कार दोस्तों, welcome back to my YouTube channel digital service. सबसे पहले सर आप लोगों को बहुत बहुत बधाई। आज का दिन हम, हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि आज इंडिया में Chandrayaan-3 ने सफलतापूर्वक चांद के ऊपर लैंड किया है और ऐसा करने वाला ये दुनिया का चौथा देश यहाँ पर बन चुका है। तो इससे रिलेटेड जो भी स्टॉक यहाँ पर हैं stock market में, जो डिफेंस सेक्टर से भी यहाँ पर बिलोंग करते हैं, जिनके ऊपर आप सभी को कल के दिन फोकस बनाकर रखना है। मैं यहाँ पर नाम बता दे रहा हूँ, ज़्यादा डिटेल से इसके ऊपर चर्चा नहीं करूँगा, लेकिन हाँ शॉर्ट में बताना चाहता हूँ। इसके पहला शेयर आपका यहाँ पर रहने वाला है एमटार, उसके अलावा दूसरा रहने वाला है एच ए एल, तीसरा यहाँ पर आपका रहने वाला है G R S C garden reach shipyard, तो जी आर एस सी यहाँ पर भी फोकस में रखना है आप सभी को। उसके अलावा कोचीन शिपयार्ड, आप सभी को पता होगा कि इनके ऊपर ऑलरेडी मैंने पूरा डिटेल से वीडियो बना रखा था, जिन लोगों ने नहीं देखा है जाकर देख लीजिएगा। और इस चैनल के ऊपर मैं डेली बेसिस पर हफ्ते में पाँच दिन से चार पाँच दिन उन स्टॉक्स को भी डिस्कस करता हूँ जहाँ पर टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर हमें ब्रेकआउट दिखाई देते हैं, ताकि जो भी मार्केट में नए बिगनर्स हैं, जो नए इन्वेस्टर्स हैं, वो ट्रेड के जरिए भी कुछ यहाँ पर प्रॉफिट जनरेट कर कर चल सकें। जिससे रिलेटेड अगर देखें तो एक दिन पहले हमारा यहाँ पर वीडियो एक आया था शैल्बी के ऊपर। अगर यहाँ पर आप देखें, इसके पहले हमारा वीडियो एक आया था आपका कॉन्फिपेट, जिसमें हमने जो भी टारगेट दिए थे, जो हमारा 89 तक का टारगेट था, ये आप लोगों ने देखा होगा कि कल के दिन ही यहाँ पर हमको अचीव होता हुआ नजर आया था। अब जिन लोगों ने भी कॉन्फिपेट के शेयर्स को भी होल्ड कर रखा है, अगर ये स्टॉक 89 से लेकर 90 के लेवल को सस्टेन करता है तो इसके अंदर अंदर फर्दर तेज़ी बनी रह सकती है। अगर आपने इसको नीचे के भाव से लिया है और आपका विजन लॉन्ग टर्म का है तो आप चाहो तो यहाँ पर एक एट्टी टू रुपीज़ के स्टॉप लॉस के साथ इस स्टॉक को भी होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। और अगर यहाँ पर आपका विजन सिर्फ स्विंग ट्रेड के लिए था तो आप चाहो तो यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर कर भी चल सकते हो। और यहाँ पर हम बात करें अगर कुछ ऐसे स्टॉक्स भी हैं जिसमें अगर आपका विजन छः महीने से एक साल का है, जहाँ पर हमने दो बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक्स को बताया है जिनका शेयर प्राइस अगर देखें तो अभी भी अंडर फोर्टी के प्राइस पर ये स्टॉक ट्रेड कर रहे हैं। एक ज़बरदस्त यहाँ पर तेज़ी आने वाली है। जिन लोगों ने वीडियो नहीं देखा है जाकर देख लीजिए, एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर आप सभी को मिलने वाली है। अभी इस वक्त एक शेयर बहुत ज़्यादा फोकस में है जिसका नाम है 63 moons. बात करें तो आज के दिन इसने इंट्राडे के अंदर पाँच परसेंट से अधिक की तेज़ी दिखाई और स्टॉक ने थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री रुपीज़ का यहाँ पर हाई भी लगता हुआ दिखाई दिया था। ये तेज़ी देखिए बहुत ज़्यादा थी, बट यहाँ पर जब क्लोजिंग हुई तो ऑलमोस्ट पाँच परसेंट के आसपास ये स्टॉक क्लोजिंग दी है। अब आप लोग मन में आ रहा होगा सर इस स्टॉक को आप यहाँ डिस्कस क्यों कर रहे हो, तो थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, अभी आगे हम पूरा डिटेल से यहाँ पर बता बात करने वाले हैं। इस स्टॉक की बात करें बीते छः महीनों में तो बहत्तर परसेंट से अधिक के रिटर्न बना कर कर दिए हैं। अब जो लोग हमसे पुराने जुड़े हैं उन सबको पता होगा कि जब ये स्टॉक दो सौ रुपये के आसपास यहाँ पर ट्रेड कर रहा था तब हमने क्लियरली आप लोगों को बोला था कि यहाँ पर एक ये मरा हुआ गोला है जिस पर लोगों को लग रहा था कि ये शेयर बिल्कुल मर चुका है, बिल्कुल भी यहाँ पर जान नहीं बची है। लेकिन उसके बावजूद क्योंकि हमारा हमेशा पूरा फोकस रहता है कि हम उन के अंदर भी जान ढूँढने की कोशिश करते हैं, जिसे बहुत से लोग मुर्दा समझकर यहाँ पर छोड़ देते हैं। अगर हम इस स्टॉक की बात करें तो बीते एक साल में यहाँ पर इन्होंने अपने निवेशकों को 81 परसेंट से अधिक के रिटर्न बना कर कर दिए हैं। फर्दर जो हमारे टारगेट यहाँ पर इस स्टॉक को लेकर कर थे वो थ्री हंड्रेड फिफ्टी फाइव रुपीज़ तक के थे। तो टारगेट हमारे इसके अंदर 250, 300 और 355 के थे। अगर आपने यहाँ पर देखा होगा, जो लोग पुराने जुड़े हैं उनको पता होगा, छः महीने पहले हमने वीडियो बनाया था और यहाँ पर क्या लिखा था, कल इस शेयर पर नज़र रखना, 9:15 पर खरीद लेना, क्यू थ्री रिजल्ट शानदार प्रदर्शन, 63 मून टेक्नोलॉजी। तो यहाँ पर देखा आपने कि इस स्टॉक में काफ़ी ज़बरदस्त मूवमेंट आ चुके हैं। तो जिन लोगों ने भी इस वीडियो को देखा होगा और अपनी अपनी एनालिसिस भी करी होगी, तो जिन्होंने भी इसको बाय किया हुआ है तो आप चाहो तो यहाँ पर अपने स्टॉप लॉस को थोड़ा सा डीप बढ़ा करके थोड़ा सा नीचे की ओर लेकर कर जो टारगेट हमने यहाँ पर दिए थे तीन सौ पचपन रुपये के, उसके लिए यहाँ पर आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर आप इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो हम इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप जाकर वहाँ पर देख लीजिएगा। डिटेल से मैंने क्लियरली बताया था कि यहाँ पर एक ज़बरदस्त तेज़ी के संकेत मिले हैं। देखिए, ये सारी चीज़ें इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ कि जो लोग नए नए आए हैं उनको पता चले कि हम इस चैनल के ऊपर उन स्टॉक्स को डिस्कस करते हैं जहाँ पर ज़्यादातर जो यूट्यूब चैनल हैं या मीडिया हाउसेज हैं वहाँ पर आपको इन स्टॉक्स के बारे में बताया नहीं जाता है। सिर्फ उन्हीं स्टॉक्स के बारे में बात होती है जो स्टॉक ट्रेंडिंग में होते हैं, ट्रेंड कर, ट्रेंड पर चल रहे होते हैं और उनमें बहुत ज़्यादा तेज़ी आ चुकी होती है। क्योंकि हमारी पूरी कोशिश रहती है, क्योंकि आप मार्केट में नए होते हैं तो ऐसे स्टॉक्स को डिस्कस किया जाए जहां पर प्राइस जो भी हो, भले वो सौ रुपये है या दो सौ या पाँच सौ, डजेंट मैटर, प्राइस मायने नहीं रखता है। मायने क्या रखता है, उसमें रिटर्न कितने मिल रहे हैं आपको। तो पूरी पूरी कोशिश रहती है कि आपको यहाँ पर शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए और स्विंग ट्रेड के लिए हर तरह के स्टॉक्स यहाँ पर बताए जाएँ। तो आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे शैल्बी के शेयर्स को। इस पर भी मैंने बहुत बार वीडियो बनाया हुआ है, एक महीने पहले भी हमारा वीडियो आया था। यहाँ पर हमने बोला था इसको भी आप चाहो तो अपने Portfolio में ऐड कर कर यहाँ पर चल सकते हो। दो सौ अड़तालीस लोगों ने देखा था और आपने देखा कि यहाँ पर इंट्राडे के अंदर इस स्टॉक ने कल के दिन कितना डिस्काउंट रिटर्न दिया, दस परसेंट से पंद्रह परसेंट की तेज़ी थी। अगर आप यहाँ पर हाई देखें तो दो सौ पच्चीस रुपये के हाई भी हमको यहाँ पर लगते हुए दिखाई दिए थे। जो लोग नहीं जानते हैं शैल्बी करती क्या है, हम आगे आपको ब्रीफ में बताएंगे। अगर आप मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखें तो अभी भी जब से ये स्टॉक का आईपीओ आया है, अभी भी यहाँ पर दस परसेंट की गिरावट आपको ऑलमोस्ट नौ परसेंट की गिरावट दिखाई दे रही है। अब इसकी बात करें तो देखिए शैल्बी एक हेल्थ केयर सेक्टर में से रिलेट करता है, एक हॉस्पिटल सेक्टर यहाँ पर इसकी पूरी हॉस्पिटल की चैन है। अब यहाँ पर इसकी बात करें तो ये स्पेशलाइज ये स्पेशलिस्ट किसमें है, तो आप देखें तो ज्वाइंट रिप्लेसमेंट में ये मार्केट लीडर हैं, जहाँ पर ऑलमोस्ट पंद्रह परसेंट के आसपास का यहाँ पर हमको इनका शेयर भी दिखाई दे रहा है। तो ज़रूर एक अच्छी कंपनी है, भविष्य में काफ़ी अच्छा कर सकती है, जिसके बारे में डिटेल से एनालिसिस हमने कर रखी है, वीडियो नहीं देखा है, इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी, कंप्लीट बता रखा है इसके और कौन-कौन से बिजनेस हैं, क्या इनकी फ्यूचर प्लानिंग है, हर एक चीज़ को यहाँ पर हमने डिटेल से डिस्कस किया है। शॉर्ट में जो लोग नए हैं देखें तो एक स्मॉल कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप मात्र दो हज़ार करोड़ के आसपास का है और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी 10 और 7 के आसपास का दिखाई दे रहा है। उसके अलावा यहाँ पर ये कंपनी हेल्दी डिविडेंड भी देती है और यहाँ पर इनका जो डेप्टर डेज है वो भी इम्प्रूव हुआ है सिक्सटी पर से लेकर सिक्सटी से जो पहले रहा करता था वो घटकर 48 डेज का हमको यहाँ पर दिखाई दिया है, जिसकी वजह से ज़रूर ये स्टॉक आने वाले समय में और भी अच्छे रिटर्न बना कर कर देगा। अब हम इसकी बात करें तो इनके जो पीयर्स हैं जिसमें Apollo hospitals, Max health care, Fortis health, Narayana जैसे यहाँ पर इनके पीयर्स हमको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो अगर आपको हेल्थ सेक्टर के शेयर्स अच्छे लगते हैं तो ज़रूर, जैसे कि अपोलो हॉस्पिटल्स देख रहे हैं आप तो नो डाउट काफ़ी अच्छा शेयर है, बट यहाँ पर इनकी वैल्यूएशन अगर देखें तो काफ़ी ज़्यादा हाई है। इसी से रिलेटेड अगर आपको सेक्टर रखना है अगर तो ज़रूर आपको अपोलो हॉस्पिटल्स तो देखिए अपने Portfolio में रखना ही रखना है, साथ ही साथ आप लोगों को शैल्बी के ऊपर नज़र बनाकर रखनी है। डेफिनेटली आने वाले समय में आपको अच्छे खासे रिटर्न बनाकर कर ये स्टॉक भी देने वाला है। अब यहाँ पर अगर हम इनकी बात करें तो नेट प्रॉफिट भी देखिए इनका 21 करोड़ का हमको दिखाई दे रहा है। अब शैल्बी की बात देखिए करें तो यहाँ पर जिन्होंने भी देखिए नीचे के लेवल से बाय किया था, करीब 198 या 195 से जिन्होंने बाय किया था, वो यहाँ पर चाहो तो एक स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन कर कर चलिएगा दो सौ आठ रुपये का, क्योंकि यहाँ पर इसका एक ये मजबूर मजबूत यहाँ पर एक ज़बरदस्त सपोर्ट यहाँ पर दिखाई देने वाला है, जो कि पहले इसका एक रेजिस्टेंस था। अगर आप वीकली टाइम फ्रेम पर देखें तो यहाँ पर एक बुलिश हैमर बना था, उसके बाद एक काफ़ी लॉन्ग कैंडल बन रही है जिसका क्लियर कट संकेत था कि यहाँ पर आपको फर्दर तेज़ी दिखाई देगी, जिसका उदाहरण आपने देखा कि आपको कल के दिन यहाँ पर तेज़ी दिखाई दी। कि अगर बात करें तो देखिए यहाँ पर शैल्बी में आज हमको गिरावट दिखाई दी और करीब करीब आधा परसेंट यहाँ पर गिरावट दिखाई दी। स्टॉक ने हालांकि यहाँ पर आज टू ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ का एक हाई भी लगता हुआ दिखाई दिया, लेकिन उसके बाद इस तेज़ी को सस्टेन नहीं कर पाया, लेवल को सस्टेन नहीं कर पाया और यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट हमको दिखाई दी है। अब जिन लोगों का विजन देखिए लॉन्ग टर्म का है वो चाहो तो यहाँ पर होल्ड कर कर चल सकते हो। आने वाले समय में इसके अंदर फर्दर तेज़ी बनी रह सकती है। जो टारगेट आपको दिखाई देने वाले हैं आने वाले अपकमिंग वन ईयर्स में वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ तक के ईजिली दिखाई दे सकते हैं। और जिन्होंने भी यहाँ पर स्विंग के लिए बाय किया था वो यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर कर चलिए, क्योंकि जब तक ये स्टॉक दो सौ छब्बीस रुपये से लेकर 224 के लेवल को सस्टेन नहीं करेगा तब तक यहाँ पर फर्दर तेज़ी की उम्मीद बहुत ही कम दिखाई दे रही है। अगर 224 और 226 के लेवल को ये होल्ड करेगा तो फर्दर इसके यहाँ इसके अंदर तेज़ी बनी रहेगी और जो नेक्स्ट टारगेट आपको दिखाई देने वाला है आने वाले अपकमिंग मंथ में वो यहाँ पर रहने वाला है 254। तो ज़रूर यहाँ पर जो भी मैंने बातें डिस्कस करी है इससे रिलेटेड वो आप यहाँ पर ज़रूर फोकस में रखिएगा। अब हम बात करते हैं कल के दिन ऐसा कौन सा स्टॉक है जिनके ऊपर आप लोगों को नज़र बना कर कर रखनी है। स्टॉक का नाम है P C B L. P C B L यहाँ पर आप लोगों के सामने देखिए नाम स्क्रीन के ऊपर है। यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर भी स्टॉक में धीरे धीरे हमको देखिए वॉल्यूम दिखाई दे रहे हैं। अगर आपने यहाँ पर फोकस किया होगा तो जो इनका एक एवरेज वॉल्यूम है उसके ऊपर यहाँ पर देखिए इसमें काफ़ी शानदार वॉल्यूम आए हैं और यहाँ पर ये जो कंपनी है ये कार्बन ब्लैक के अंदर काम करती है, एक लार्जेस्ट कंपनी है और कंपनी का मैनेजमेंट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हमको यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो ज़रूर यहाँ पर आपको अगर स्विंग ट्रेड के लिए इस स्टॉक को बाय करना है तो आप चाहो तो करंट प्राइस पर इस स्टॉक को बाय कर कर चल सकते हो। जो स्टॉप लॉस यहाँ पर आपका रहने वाला है वो रहने वाला है 152। जो टारगेट आपको दिखाई देंगे इस स्टॉक के अंदर आने वाले अपकमिंग डेज में वो रहने वाले हैं 160 से लेकर 168 रुपीज़ तक के। तो ज़रूर इस लेवल को आप लोग होल्ड कर कर रखिएगा, माफ़ करिएगा, तो ज़रूर इस लेवल को आप लोगों को फोकस में रखना है। कहीं चाहो तो आप नोटबुक में नोट कर कर रख लीजिएगा। 160 एक इसका पहला रेजिस्टेंस है, जैसे इसको होल्ड करेगा डेफिनेटली 168 से लेकर फर्दर 160, माफ़ करिएगा 172 रुपीज़ तक के टारगेट आपको इस स्टॉक के अंदर डेफिनेटली आने वाले समय में दिखाई देने वाले हैं। कंपनी काफ़ी शानदार कर रही है, तो ज़रूर यहाँ पर इस शेयर को आप लोगों को मिस बिल्कुल भी नहीं करना है। इसी बेल को देखें तो लॉन्ग टर्म में इन्होंने अपने निवेशकों को 9500% के रिटर्न बना कर कर दिए हैं। लेवल ज़रूर आप लोग नोट कर कर रखिएगा। अगर ये लेवल 165 को होल्ड करेगा तभी आपको इसके अंदर फर्दर तेज़ी दिखाई देगी और जो फर्दर तेज़ी रहेगी तभी जाकर कर आप लोगों को 168 से लेकर 172 रुपीज़ तक के टारगेट दिखाई देंगे। तो जो भी बातें देखिए करी हैं, सिर्फ वीडियो को स्किप नहीं करना है, वो जो पार्ट होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं जहाँ पर ट्रेडिंग करनी है। एक बात हमेशा याद रखिएगा, स्टॉप लॉस लग, स्टॉप लॉस बिना लिए आप लोगों को स्टॉक में ट्रेडिंग नहीं करनी है। लॉन्ग टर्म विजन है तो नो डाउट बिल्कुल निश्चिंत होकर कर कोई भी आप लोगों को स्टॉप लॉस नहीं लगाना है। आपको स्टॉप लॉस तभी लेना है जब आपका व्यू सिर्फ स्विंग ट्रेड के लिए हो। देखिए ये कोई निवेश की राय नहीं है, जो भी बातें डिस्कशन करी हैं मैंने, खासकर जो भी स्टॉक्स यहाँ डिस्कस किए हैं वो मेरी पर्सनल व्यक्तिगत राय है। आप कोई भी निवेश करने से पहले जो भी आपके financial advisor हैं या नहीं भी हैं तो आप एक बार खुद की रिसर्च अवश्य कर लें, उसके बाद ही किसी स्टॉक को यहाँ पर बाय और सेल करें। आई होप यहाँ पर जो भी बातें हमने बताई आप लोगों को पसंद आई होंगी। चैनल अगर आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।